स्टूडेंट्स, आज हम लोग sexual reproduction discuss करेंगे volvox की। जैसे कि कल हम लोग ए सेक्सुअल तक डिस्कस किया था, आज हम, आज का टॉपिक ये होगा कि sexual reproduction प्लस इसकी फर्टिलाइजेशन, यानी कि लाइफ साइकिल इसकी कम्प्लीटली आज हम लोग डिस्कस करेंगे। volvox में sexual reproduction oogamous type है। अब ये ऊगैमस क्या है, ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि ऊगैमस में हमारे पास male gamete smaller in size और मोटाइल होगा और female gamete larger in size in comparison to male and female gamete will also be non motile. Colony जो है वो इसकी होमोथैलिक भी हो सकती है, हेट्रोथैलिक भी हो सकती है। होमोथैलिक का मतलब ये है कि भाई इसमें एक ही तरह के गेमीट एक कॉलोनी में प्रोड्यूस होंगे, और अगर हेट्रोथैलिक है तो दोनों तरह के गेमीट यानी कि मेल और फीमेल गेमीट दोनों एक ही कॉलोनी में प्रोड्यूस हो सकते हैं। उसके बाद ये कि इसके रिप्रोडक्टिव सेल्स जो कि गेमीट्स प्रोड्यूस हो जिनमें हो रहे हैं उनको हम कहेंगे गेमेटेंजिया। तो मेल गेमेटेंजिया को के लिए जो प्रॉपर टर्म यूज़ होएगी वो है एंथ्रीडियम, और फीमेल गेमेटेंजिया के लिए जो प्रॉपर टर्म यूज़ हो रही है वो है ऊगोनियम। सबसे पहले हम लोग मेल रिप्रोडक्शन या कह लें कि मेल गेमेटेंजिया को डिस्कस करेंगे, इसकी फॉर्मेशन देखेंगे। आपके सामने जो डायग्राम है वो दोनों की डेवलपमेंट शो कर रही है, एंथेरोज़ॉइड्स यानी कि एंथ्रीडियम में जो डेवलपमेंट हो रही है वो भी, और ऊस्फेयर यानी कि जो ओगोनियम में डेवलपमेंट हो रही है वो भी नज़र आ रही है। आप टॉप पे देखें ए टू ई आपके पास एंथेरोज़ॉइड डेवलपमेंट है। ए में क्या हो रहा है, ये मैं डायग्राम के बिल्कुल ऊपर टॉप वाले डायग्राम को आप लोग देखें। ए में हमारे पास एक सेल, कोई सा भी एक सेल देखें, पूरी कॉलोनी के जो कॉर्नर्स पे सेल होते हैं उनमें से कोई एक सेल अपने अंदर बहुत ज़्यादा पेरिनॉइड स्टोर करेगा, लार्जर हो जाएगा। ये पेरिनॉइड बॉडीज़ क्या होंगी, ये रिजर्व फूड है, ठीक है। और volvox में रिजर्व फूड किस फॉर्म में है, स्टार्च की फॉर्म में है। अब यही वाला सेल जो है जो गेमेटेंजिया बिहेव करेगा, लार्जर इन साइज हो गया है, ये सबसे पहले एक डिवीज़न में जाएगा, फिर इससे ज़्यादा, इसके बाद मज़ीद डिवीजन्स करते करते डी में देखें बहुत सारी डिवीजन्स हो गई, और इस तरह कई डिवीजन्स के बाद, कई माइटोटिक डिवीजन्स के बाद या फिर 16 स्टेज आ जाएगी हमारे पास, या फिर 128 सेल स्टेज आ जाएगी, या फिर इससे ज़्यादा भी सेल्स इसमें प्रोड्यूस हो सकते हैं। ये जो इसमें सेल्स प्रोड्यूस हुए हैं इनको हम एंथेरोज़ॉइड्स कहेंगे। हर सेल स्पर्म लाइक बिहेव करेगा, इसलिए हम इसको एंथेरोज़ॉइड कहेंगे।
अगर तो ये 128 से कम तादाद में हैं तो ये इसी तरह अलग होकर निकल जाएंगे पोर में से और लिबरेट हो जाएंगे। और क्योंकि ये अपने ऊपर फ्लैजिलास तो दो डेवलप कर ही चुके हैं तो ये थ्रू फ्लैजिलास ये स्विम करेंगे। और अगर ये मोर देन 128 हैं तो बिल्कुल ए sexual reproduction की तरह ये इन्वर्जन प्रोसेस में जाएंगे और इन्वर्जन के बाद ये रिलीज़ होंगे।